Blasphemy का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Blasphemy का मतलब होता है निंदा करना या ईश्वर निंदा करना, यानी कि भगवान के बारे में या धार्मिक चीज़ों के बारे में बुरा भला कहना को Blasphemy कहते हैं। इसके अलावा कई बार गाली देना को भी Blasphemy कहा जाता है। यानी कि Blasphemy refers to the act of speaking or acting in a disrespectful or irreverent manner towards sacred or religious beliefs, figures और प्रैक्टिसेस। यानी कि किसी धार्मिक चीज़ के बारे में, धार्मिक देवी देवता के बारे में या कोई जो धार्मिक व्यक्ति है उसके बारे में कुछ भी गलत कहना, बुरा भला कहना को ईश्वर निंदा या Blasphemy कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहें कि ईश निंदा धार्मिक विश्वास रखने वालों को गहरा आघात और चोट पहुंचा सकती है, तो आप कह सकते हैं Blasphemy can cause deep offense and hurt to those who hold religious beliefs. या अगर आप ये कहना चाहें कि पवित्र पाठ के बारे में उनके मजाक को कई लोगों ने ईश निंदा के रूप में देखा, तो आप कह सकते हैं his joke about the sacred text was seen as a blasphemy by many.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।